तो कहते हैं कि अपने दर्शकों को कुछ और खबरों का रुक करा लेते हैं कहते हैं कि सरकारी नौकरी लगी तो समझो वारे नयारे हो गए पहले तन्खुआ फिर पेंशन कफन दफन तक का इंतिजाम सरकार करती है लेगने यह तब होता है जब सरकार हो सरकार का इकबालो, सरकारी इकबाल में कानून का राज हो वरना वही होता है जो तर्प्रदेश के मत्वरा में हुआ UP पुलिस की सरकारी नौकरी में कफन डफन का इंतिजाम पहले हूँ और बाद में परिवार को उनकी शाहद़त का मोवज़ा मिलेगा मुआफ़ास ड्यूटी के लिए जिससे कभी उन जाबा जदिकारियों को इमानदारी से करने ही नहीं दिया गया इसके लिए उन्होंने सेवा को चुना था 17 जून 2011 सत्या ग्रहियों के नेता रामवरक्ष यादो समेथ 15 लोगों पर नामजद और सैक्लों अग्यात लोगों के खिलाफ जानलेवा हमला कर बलवा मारपीट और धंकी दिये जना का मुकतमा दर्च 2 अक्टूबर 2013 जवाहरबाग सनक्षन अधिकारी किशन ने सरकारी काम में बाधा गाली गलोग और सरकारी संपती पर कबज़ा करने के खिलाफ रामवरक्ष और उनके समर्थों के खिलाफ ठाना सदर बजार में रिपोर्ट दर्च 7 जून 2014 जिलाओ दियान अधिकारे मुकेश कुमार ने सरकारी संपती को कबज़ा करने शदी पहुँचाने गाली गलोग और धंकी देने पर 250 कतित सत्याग्रेओं खिलाफ ठाना सदर बजार में रिपोर्ट दर्च 15 जून 2014 ठेकेदार जैप्रकाश ने पेड़ों से फल तोड़ने पेड़ काटने और जान से मारने की धंकी दे जाने की रिपोर्ट थाना सदर बजार में दर्च 24 सितंबर 2014 सत्या ग्रही पर जिला उद्यान अधिकारी को धमकी देनों और जान से मारने की रिपोर्ट थाना सदर बजार में दर्ज 29 नॉंबर 2014 सत्याग्रेगों खिलाफ सरकारी संपती पर कबजा करने और शती पहुचाने के खिलाफ थाना सदर बजार में रिपोर्ट दर्ज 15 जनर्री 2015 साहेक उद्यान इरिक्षिक रामस्तुरूप शर्मा ने बलवा करने गाली गलोज करने सरकारी संपती पर कबजा करने और धमकी दनी की रिपोर्ट रामवरक्षियादोर उसके 150 समर्दों खिलाफ दर्ज 22 जनर्री 2015 थाना दिक्ष प्रदीगुआर पांडे ने कती सत्या ग्रेजों पर सरकारी काम में बाधर डालने संपती पर कबजा करने की रिपोर्ट थाना सदर बजार में दर्ज कराई 27 मई 2015 जब हर बाग में तैनात करमचारी जग्दीश प्रसाद ने रामवरक्षियादोर चंदन बोस समेट 20 लों को नामलत करते हुँ 150 लों खिलाफ मकदमा दर्ज कराया 16 मार्च 2016 कलेक्टेट करमचारी देविस सिग ने रामवरश समेट अनलों खिलाफ मारपीट और धमकी देने की रिपोर्ट दर्ज कराई 4 अपरेल 2016 अधिवक्तार आकेश कुमार ने बलवा मारपीट की रिपोर्ट थना सदर बाजार में दर्ज कराई जो रामवरक्ष और उसके साते होगी खिलाफ थी 4 अपरेल 2016 तहसील सदर में तराथ लेकपाल ने चदरुवेदी ने रामवरक्ष और उसके सेयोगे पर सरकारी काम में बादर टानले का मुगादमा दर्ज कराया ये तारीखें और ये मामले बताने के लिए काफी है कि मत्धुरा में बीते दिन जो कुछ हुआ है वो ना तो एक दिन में हुआ और ना ही अचानक हुआ आप ये जानकर और हैरान हो जाएंगे कि इसी साल अपरेल के महीने में इस्थानी इंटिलिजन्स ने रिपोर्ट दी थी कि जवाहर बाग में हत्यार बंदलोग मौजूद है परिसर की नेगरानी रिपोर्ट जो ड्रोन के जरिये दयार की गई उसमें भी ये बाद साफ नुए बावजूद इसके करीब दो दरजन पुलिस कर्मी अपना इलाज अस्पताल में करा रहे हैं और यूपी पुलिस फोर्स के दो अधिकारी शहीद हो चुके हैं जो शहीद हुए उनके परिवार वालों का रो रोकर बुरा हाल है सब्सक्राइब करें जान परिवाई सकती है तो हजारों आदमी की जा सकती है लापरवाई से तो मैंने उसको हमेशा ही सिखाया कि काम मैनस से करो बोल ले करो लेकिन अब ये उसके कॉमन सेंस की बात है कि जितना बड़ा जहां हुदूम है अब दो साथे लोग कबजा किये हुए तो डियम एस्पी अलग बैटे हुए डियम के बंगले के रेड़ सु मीटर पर है इसमें दोराय नहीं कि इतने मुगदमे दर्ज होने के बाद कोई तुक नहीं बनता कि फोर्स समय रहते कम से कम नुक्सान उठाते हुए ना सिर्फ जवाहर बाग को खाली करा सकती थी बलकि उन उपद्रियों पर ऐसी कारवाई करती जो भविश्य में नजीर होती लेकिन सत्ता धारιों का ये ऐसा दबाव था जिसने असल में सरकारी अधिकारीों को अपनी डियूटी करने से रोका उन पद्रियों में इतनी ताकत होती तो ये जंगाज भी जारी रहती लेकिन नफे नुखसान की बिसाथ को टडोलती सत्ता ने अपनी मशिनरी को तब तक अपाहिज रखा जब तक उसे पानी अपने सिर से उपर जाता नहीं लगा लखनों से अवनिश विवेक के साथ अनुराग चठ्था इंडिया 24-7 अवनिश के पास ही चलते हैं हमारे समवादाताम आई साथ लखनों से जुड़े हुएं अवनिश अभी थोड़ी देर पहले हमने केबिनेट मंत्री शिफपाल यादव से बात कि उन्होंने बस का मामले की जारी है कोई संड्रक्शन नहीं था वो चीज़े मान भी रहे हैं और मीडिया के सामने खुलकर भी नहीं बोल रहे हैं कितना बड़ा ये फेलियो रहा है हाला कि अखिलेश यादव मान रहे है कि यूपी सरकार पूरी तरीके से जिम्यदार है मामले पर सियासर शुरू गई है लेकिन सवाल उन जवानों का है जिन्होंने इतनी मेहनत की उनके बार-बार इंटेलिजेंस के बताने के बावजूद भी कार्रिवाई क्यों नहीं कितना बड़ा ये सुचना तंत्र का फेलियो रहा इस पूरे मामले में देखेता हूँ जल्दी होनी थी जल्दी से इसमें एक्शन लिया जाना था उन लोगों के खिलाब जिन्होंने लापरवाही बड़ती या उन लोगों के खिलाब जिन्होंने इस मामले में कहीं न कहीं सित्खिलता बड़ती वो कारवाई जो है वह 12 घंटे फिर से डिले कर दी गई और नए सिरे सब उसकी जान जो है वाली गड़ के मंदला युद करेंगे अब इन मामलों मे जो लापरवाईयां पाई गई हैं उसमें खास तोर पर इंटेलिजेंस फेलियर बार-बार बताय जा रहा है इसलिए क्योंकि इंटेलिजेंस इंपुट जो मिला था उसमें ये बात कही गई थी कि कुछ ऐसी चीजें जिसमें सरिया, डंडे, इट पंथर ये कट्टे जरूर क दिए गये हैं इन लोगों की दोरा इसका लामा मिट्टी का तेल और सरसों का तेल रखा गया है जिसको कभी जरूरत पढ़ने पर या तो आत्मता आग करने की कोईश की जाएगी या पिर जिस जगह रह रहे होंगे उसको आग लिगा दी जाएगी ये साधी इंटेलिजेंस की उसे जरूर दिये गहते लेकिन इंटेलिजन्स की उसे ये इंपुट नहीं दिया गया था कि उनके पास हतियारों का कोई जखीरा है अवैद हतियार है या किसी तरीके के सस्त्र वगएरा जो है वहां लोग कैरी कर रहे हैं ये बात समझनी जरूरी है कि उतरप्रदेश में न सिर्फ मतुरा की घटना वलकि इससे पहले दादरी की घटना मुझफवर अंगर की घटना मतुरा में काट की इंसा हुई थी मुरादाबाद में माट की इंसा हुई थी प्रताबगड फैजाबाद फिरोजाबाद तमाम ऐसे शहर हैं जो इंटेलिजन्स फैलियर के नाते और उनकी भूमिका, उनके कामकाज में किसी तरगा परिवर्तन नहीं किया गया, उनके मुख की भूमिका रान्यतिक तोर पर चीजों को देखना ज्यादा समझ में आई, लोकल इंटेलिजेंस को डेवलप करना, उस पर काम करना, ये शायद इसमें कही न कहीं बेपलता सीधे दोर पर दिखाई दी अब जुकि राजसभाग के विधान परिशत के चुनाओं भी चल रहे हैं तो सारा फोकस विधायकों की इस्तितियां उन पर निगरानी रखने में इंटेलिजेंस यूनिट्स लगी हुई हैं इस तरह की घटनाओं की इस तरह की छोटी घटना है जो बड़ी घटना करूप ले सकती हैं उन पर फोकस नहीं और इसलिए हम बार-बार कह रहे हैं कि मतुरा की घटना में भी एक बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर था इसकी तियार, असले, इतने सारे कार्थूज कैसे यहां बरामद उन्होंने स्टोर करके रखे थे और बिना किसी सियासिस अन्रक्षन के ऐसा पॉसिबल नहीं, क्या किसी को दो साल में नहीं पता चला कि वहां पर क्या हो रहा था? खूब पता था लोगों को कि किस तरह के लोग वहां हैं, उनकी एक्टिविटीज क्या हैं, वो मतुराव आने से पहले गाजी पूर या दूसरे चतीजगर मदप्रदेश की सिमावर्ती इलाकों में, किस तरह की गदिविदियों में सनलिप थे, किन लोगों से उनके कनेक्शन थे, इस बात के भी इंपुट सब के पास थे, अस्थानी जिला प्रसासन के पास भी था, लाईउ के पास भी था, इसके लामा, और भी जो लोग इन मामलों से जुड़े हुए, खास तोर पर यह जो जगड़ा था, जैगुरुदेश संप्रदाई के अंदर संपत्तियों का जगड़े से जुले हुए लोग भी जानते थे कि रामभिक चादो का बैग्राउंड क्या है, पंकर जादो का बैग्राउंड क्या है, और भी जो लोग इसमें पार्टी है, उनका बैग्राउंड क्या है, और यह लोग किस हद तक चीज़ों को लेकर के जा सकते हैं, हर पक् पूरी तैयारी के साथ और अपनी विचित्र मांगों के साथ ये पॉपलर होगा किसी की हिम्मत नहीं थी पुलिस और अधिकारी के कि इनको एक उंगली तक उठाके दे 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 बिना किसी संरक्षन के कैसे इतना बड़ी चूक यहां पर हो गई जब कोई कह रहा है कि 2014 में दो दिन के टाइम के लिए आया था बात दो साल तक की हो गई हरी श्रंद्रा इस पर जबाब देंगे हमारे साथ पूर वाईयस अधिकारी लखनों से जुड़े होए हैं हरी ठासन और पुलिसबल सरकारी हातों है इस देखिये प्रस्षनिये नहीं है कि चाहे हो मध कॉफध refresh्ति है कि जो जिम्मेदारी है कानून बेस्ता बनाये रखने की उसमें सरकार पूरी जसफल बैलगि कानून ब्रवस्ता पूरे उत्ता प्रद्रा प्र घ्र em Dartmouth सबिसमेटन इस पी की हत्या हो गई दरोगा की हत्या होई अरे इस तरह की सरकार को तो एक चब इतनी है तो पहले से कारवाई करनी चाहिए उनको आने से रोकना चाहिए तो जब देखिए सत्ता में जब सामाजिक तुट भरे रहेंगे उनको सरकारे सरक्षण देंगे तो इस तरह की घटनाओं को रोका नहीं जा सकता प्रस्थ यह है कि क्या सरकार में राजनीती किछ सकती है राजनीती किछा सकती है तो पहले सरकार में जहां जहां भी इस तरह के तत्व है या पार्टी में इस तरह के तो उनको निकाल बाहर करना चाहिए तो इस सरकार की पूरी तरह से धस्थ हुई व्यवस्था कानून व्यवस्था के कारण यह हो रहा कि पूरी तरह से उ मुआवजा ही सोल्यूशन है सिर्फ मुआवजा देकर छोड़ दिया जाता है वो पुलिस के लोग जो बिना किसी प्रोटेक्शन के एक्शन लेने चले जाते हैं और खुद राजी का मुक्या कहता है कि हाँ नाकामी हो गई हमने अनुमान नहीं लगा था कि लोग इतने है प् सरकारी खजाने का पब्ली के धन का इस सरकारे कौडियों के भाव भाव इसी तरह सुछन जाती है किसी चाहिस इस्पी की हत्या हो सब- 시청 कि हस्तिया हो या किसी और पुलिस क्या रूपिया-पैसे से उसकी हत्या को कमपनसेट किया जा सकता है मनुस्तिकी सबसे जिन्दगी उ आप जितना देते रहते हैं, एक äवल एक तरीके से बिसक्स को अकारण नवा और कोई कारण नहीं है. अवरीश सरकार क्या शर्मिंदा मैसूस कर रही है कि गलती हो गई क्योंकि वो कह रहे हैं कि जाबाजी को हम सलाम करते हैं लेकिन पुलिस वालों का तो परिवार यही कह रहा है कि मेरे बेटे को क्या लोटा सकते हो आप तैसा में में वर्निंग अल्टिमेटम दिया गया एक जना पांच हज़ार लोगों की फौज खड़ी कर देता है भढ़का कर एक सेना बना देता है विचितर डिमांड करता है किसी को पता ही नहीं कोई जाने से डर रहा है किसका संरक्षण होने धाल कर देता है पूट का भाव था नहीं इंटेलिजेंस इपूट था और इसी लिए जो फुलीस कर्मी उस ऑपरेशन को कंडर करने के पहुंचेश में जातर ऐसे थे जिन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट पहने ही नहीं थे जिन्होंने प्रोटेक्शन के लिए किसी भी तरह की कोशिश जो है किसी तरह का हैतियात नहीं परता था ये मान के चल रहे थे पुलीस के अधिकारी और लोग वहाँ पर कि लाठी डंडों के बलपर हम निप्टालेंगे सिचुएशन कुछ बहुत जादा होगा तो आसु गैस के गोले या एक दो ऐस तरह की चीज़ें जो है करेंगे र बोलियां जिस तरीके से लगी हैं वो बताती है कि किस तरीके से निर्भीक थे वो लोग उपद्रवी किस तरीके से निर्भीक थे जिन्नोंने खुद को आग लगा ली खुद के जहां पर वो मौझूद थे महिलाएं बच्चे मौझूद थे उन जगहों को आग लगा दी औ उसके बाद जो है कहीं ने कहीं पुलिस पर प्रशासन पर दबाव बनाने की कोशिश की और फिर counter fighting शुरू कर दी यहाँ पर भी 1440 लागू थी और लाठी चार्ज जब शुरू हुआ counter attack जब उधर से किया जाने लगा फाइरिंग होने लगी तब भी अधिकारी लगातार बरिस अधिकारियों से इस बात को लेकर के आदेश लिते रहे कि आखिर हम फाइरिंग करें न करें फाइरिंग करें न करें और इस बात में भी अच्छा खासा समय वहां पर लगा है इस बात की जानकारी वहां से आ रही है और उसके बाद जब पुलिस को आदेश मिला तो पहले आदेश मिला रबर बुलेट के लिए टियर गैस चोड़ने के लिए और उसको छोड़ा गया फिर भी counter attack लगातार पुलिस के अधिकारी जो थे उनकी जान गई उनको सहीद होना पड़ा और उसके बाद जागर के जो है बिल्कुल आप सही कहा है और दो साल में वहां पर एक सेना का यहां पर गठन हो गया जिसकी गतिविदी एकदम नकसलवादी जैसी थी मतुरा में शांती रहती है आस्त तरीकी की चीज़ें आपर देखिऊंगे कुल मिलाकर अपनी शेही लग रहा है कि सरकार एक्षन लेने में डिसीजन लेने में में चूक गई बहुत सौफ्ट रुख था उसका जी बिल्कुल निहारी का पूरा तंद्र धीला दिखाई पड़ा अभी सूचना तंद्र से लेगा प्रसासनीक तंद्र सासन तंद्र सब कुछ इसमें धीला दिखाई दिया और इसलिए आप देखिए 12 घंटे बाद जांच अधिकारी बदल दिया गया रहे क्या दिक्कत थ आगः कही कमिस्नर अगर इस मामले की जांच करते या कोई और अधिकारी इस मामले की जांच करता एक बाद तै कर लेते जो निर्ना था उसको आगे बढ़ा तेuros लेकिन रूनर नेर Bit बदल लिया गया कित बदला गया ये तो आगे चलन पर पता चलेगा लेकिन यह बात संह कहीं ने कहीं संदक्षन उल्लों का था जो अवैद गत्विदिया महा पर चला रहे थे जब दबाव बढ़ा अदालत का अदेश आया लेकिन अदालत के आदेश के साथ साथ उस गुट का भी दबाव जो है वो आया जिसको सत्ता का संदक्षन प्रापत है उस गुट ने भी ज कि कमी ने घटना जो है वो करा दी हरी शंद्र जी ऐसे केसिस तो आप लंबे समय से देख रहे हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजिनीती और वरकिंग स्टाइल का आपको बहुत अच्छी तरीके से अनुभव है आपको नहीं लग रहे है कि शुरू में कारवाई की जा सकत क्या ये धर्म के नाम पर गुड़ दबाव होगा क्योंकि जो असल है थे हमाई संवादा ता बता रहे थे कि वो अपने डिफेंस के लिए उन्होंने किसी और गुड़ पर हमला करने के लिए थे मायलाई भी हतियारों से पूरी तरीके से लेज थी कोई सियासी दबाव प्रस्ट है प्रस्ट ये है कि जब अधिकारियों की तैनाती चात के नाम पर मजहब के नाम पर विरादरी के नाम पर होगी उनकी योग्यता काबियत नहीं देखी जाएगी ये नहीं देखी जाएगी क्या ये सब कानून विवस्ता बनाए रखने में स सरकार का दबाव होगा तो करता हूं कि सरकार का कि सरकार का दबाव दैगे कि पूरी तरह के सफ पूरी तरी में गठना है होती है और ये जब मैंने देखा है जब कोई बता रहे थे कि उसे आडियो से या वाकी टाकी से पूछा जा रहा है गोली चला अरे ये तो सिट प्रिंसपुल है कि जब कहीं भी कानून विवस्ता की इस्तिताती है तो साथ में मजेस्टेट होता है इस लियम होता है इस बात के लिए पूरी तरीके सक्षम है कि लाटी चलाने का ज़रूरत हो तो गोली चलाने का भीड को डिस्पर्स करने का आदेश दे सके तो यह तो बिलकुल सरकार यह है कि सरकार जो है यहां से लखनौव से सरकार चलाती है और राजनीतिक दवाव में अधिकारी काम करते हैं और राजनीति जो है कानून जो है उसी का पालन करता था तो यह सारी रोस्ता ध्वस्त पोस्त हो कुई सरकार नाम की कोई चीज रहे हैं